बिस्मिल्लाइ रफ्माज रहीम अश्वाम लीकूम वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल किचन गार्डन में तो कैसे आप सब लोग उमीद करते हूं कि सब क्यारियत से होंगे आज हम आपके लिए लेकर आए हैं जट पड़ बने वाली रेस्पी आज हम बनाने जा रही हैं एक यूनेक स्टाइल से सैंडविच जो के बहुत ही यमी और बहुत ही जल्दी बनकर रेडी होने वाले बहुत सी मदर्स होती हैं जिनको बहुत टेंशन होती है वह बहुत बड़ी होती है कि हम अपने बचों को लंच बॉक्स में क्या दें तो यह उनके लिए भी है और बड़े लोग के लिए भी है टी टाइम के लिए टी टाइम के लिए भी यह परफेक्ट है तो चलते हैं बॉला की जीरच के लिए, तो शारो है इन सब्सक्दों के लिए बना लिया है इस जाम मायवनीं रॉड़ी किया नियो है क्याल की की ही मायवनी नार windows लुड़ी, है व्डॉटी फौत की बड़ी चैनल में वाओत की ल conse बनाई बहुत एजी कटिंग है इस तरीके से यहां पर एक ब्रेड का स्ट्राइस लिए इस तरीके से यह एक स्टील का ग्लास है यह इसी लिये लिया है क्योंकि यह वाला ग्लास हर घर में अवेलिबल होता है ताकि आपको असानी हो बिल्कुल भी आपको पटर लेने के जुरूरत न इसको निकाल लेंगे यह बहुत एजी है और आपके बच्चे जो है बहुत शॉक से इसे खाएंगे तो यह देखें यहां पर एक और श्लाइस लिया है इस तरीके से इसको भी हम कर लेंगे यह देखेंगे यह देखें वीवर जो इसको सॉषिस में फाले से मैं लेंगे उसको भी हम के नए बनाए उसके वीवर जोियूस में Is 씨 डло सॉषिस में हमने इसको कट कर लिया है तो यह देखेंगे वीवर जो साइड्स ि उनको इस तरीके से ब्रेट कुरम बनालिया अनका ठिक है वीवर साह आपने 2 टेबर स्कून मैदा लिया है इसका हम गोल पनाएंगे अब गोल पनाके इसमें यह कबाब इसको इसमें गोल लगाके फिर जिप करेंगे पिर उस पर निकले ना जो ब्रैट है इतना पानी इसमें एट करेंगे साथ साथ दिखाते हैं ना बहुत ज्यादा थिन आपने नहीं करना है ठीक है ? इक घर में बनाया मयो बहुत अच्छी बनती है और साफ सुथी बनती है हाईजैनिक अलीब बहुत है है इस साइड पर आप मयो एड़ करें आप ठीक है दूसरे स्लाइस पर भी मयो लगा रही है ममा इस तरीके से यह रिखें जो आपके बत्चे है वह अच्छी मज़े से लुग फिनिश करें गर आया करेंगे ठीक है रासमी आप यह रेस्पी बना पर उनको देए पिर आप देखें कि आपके बच्चे कितने शौक से खाते है तो यह तेखें और अक हृट मैय बार्ट कर於 मैड़े है , अब हमस्ते ही केचब कर Sylkan इं तर उत्रच, ये ठाद है , MAयो केचब करूँए , उत्रच क्यों से प्लिदार इनत्रच को कर सुआ हैरे Alle केचबी पर काशवा कुरे अहे है , बार है अब ये क्यामी के बाब को रखने रिए ऐसे बहुत ही सिंपल तरीके से ये बने हैं ठीक है इसमें चनी की डाल थी चिकन था उसको अच्छे से बॉाइल कर लिया नमक काली मिर्च और जो है दन्या पुदीना डालता बीका पुदीनी और भाठ्च अब ये दिखें दूफर स्लाइस के उपर हैट कर देंगे पथ ही यमी लूग का रही है अभी सही ये देखें इस तरीके से आपने बना ले ने ये दिखें यहां पर इक हम उथाएंगी इस तरीके से इसको का ईब करेंगे ताके हर तरफ जो है अच्छे से मेता लग जाएगे अब ब्रेट करम में लगाएंगे अच्छे से आपने ब्रेट करम लगा देना है तक इसे बहुत ही क्रिपी बन कर रेदी हो जाएगी अच्छे से गरम हो गया है अब इस पर यह एड कर सेंगे अब बागी के भी एड कर देंगे यहां पर जो तीनों सैंडविच है वह एड कर दी है अच्छा सा प्यारा सा जब गोल्डन ब्राउन कलर आजाएगा फिर हम इसकी साइड चेंज करेंगे इसके लाब अवी बड़त अगर चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करें लाइक करें बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस करें इससे आपको मेरी है नहीं आने वादी वीडियो का नोटिफकेशन मिल जाएगा तिक है यह देखिए अब हम इनकी साइड शेंज करेंगे बहुत प्यारा सा बड़ी अच्छी लुक आ रही है यह कलर अच्छा आ गया है दूसी साइड को भी आ रहा है इसी तरीके से हम करेंगे बहुत ही मज़गी रेस्पी है आज राख में ट्राइब करें और बड़ों को भी बड़े कली बिमनाए नहीं हाटी टाइम के लिए न करले को ठाइब नहीं है आज एकला पाथ मेधन आज़ बताइए गाठी टिके है तो यह देखें आज़े लिए बहुत ही मज़गी मज़गी करें इसदिखार परसे क्रिस्पी है ठीके अबर से बहुत ज्यादा क्रिस्पी और अंदर से उत्नी से जोफट है यह दिखें कित अपने बचों को ट्राइए करवाएं लंच बोक्स में उन्हें जरूर दें तो मिलते हैं अपनी नेक्स वीडियो में दूाओं में याद रखेगा अपना भी आपनी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अलाहाफीज